हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्लास इलेवेंथ चैप्टर फोर केमिस्ट्री में दोस्तों एमओटी थ्योरी के आधार पर आज हम इलेक्ट्रॉन भरने के आधार पर ऊर्जा आरेख खींचेंगे। ठीक है दोस्तों, जैसे H2 है, N2 है, O2 है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों, आज काफी महत्वपूर्ण टॉपिक आपके लिए होने वाला है। ठीक है, तो दोस्तों क्या होता है, क्वेश्चन क्लियर है, आता ही आता है कि N2 या O2 या Cl2, दोस्तों इनमें से क्वेश्चन क्लियर है, आता है कि आप ऊर्जा आरेख, अणुकक्षक सिद्धांत आप पढ़े होंगे दोस्तों, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, उसके आधार पर ऊर्जा आरेख खींचने को क्वेश्चन आता है। ठीक है, इसलिए आप इसे अच्छे से तैयार करें दोस्तों। वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का सेशन। तो दोस्तों सबसे पहले तो यही जानना जरूरी है कि इलेक्ट्रॉन हम भरेंगे कैसे, इलेक्ट्रॉन हम भरेंगे कैसे, है ना। तो दोस्तों ये जो हमने क्रम लिख रखा है ना, बढ़ते हुए ऊर्जा स्तर के क्रम है। पहले दोस्तों वन एस में, इसके बाद टू एस में, इसके बाद टू पी में, है ना, और इसके बाद दोस्तों टू पी में होता है एक्स वाई जेड। तो ये कंडीशन है दोस्तों, आपके सिलेबस में जितना है उतना ही अपन बता रहे हैं। ठीक है, अब दोस्तों आपको पता होना चाहिए जो आणविक कक्षक होता है दो परमाणुओं से मिलकर बना होता है, मतलब दोस्तों दो परमाणुओं के इलेक्ट्रॉन होते हैं। कहने का मतलब दो परमाणु मिलकर के अणु बनाते हैं, है ना। तो दोस्तों आणविक कक्षक का निर्माण होता है परमाणविक कक्षकों से, तो दोनों के इलेक्ट्रॉन होंगे, इसलिए दोस्तों सिग्मा भी लिया जाता है, सिग्मा स्टार भी लिया जाता है। क्योंकि हम यदि वन एस एक परमाणु का है तो एक परमाणु का और वन एस होगा, तो दो जाकर के दो कक्षक का निर्माण करेंगे तो दोस्तों उनमें जैसे एक सिग्मा हो गया, एक सिग्मा स्टार हो गया। दोस्तों सिग्मा क्या मतलब है, आबंधी, और दोस्तों सिग्मा स्टार है प्रतिबंधी। ठीक है, तो जब भी आपको सिग्मा दिखे दोस्तों, सिग्मा मतलब आबंधी है, और दोस्तों यदि स्टार दिख रहा है दोस्तों तो ये विपरीत बंधी है, विपरीत बंधी। ठीक है दोस्तों, यानी सिग्मा आबंधी है और सिग्मा स्टार विपरीत बंधी। अब दोस्तों सबसे पहले इलेक्ट्रॉन सिग्मा वन एस में जाएगा, इसके बाद सिग्मा स्टार वन एस में जाएगा, इसके बाद दोस्तों सिग्मा टू एस में जाएगा, फिर सिग्मा स्टार टू एस में जाएगा, इसके बाद पाई टू पी एक्स में जाएगा। ठीक है, ये दोनों बराबर होते हैं दोस्तों, तो एक एक इलेक्ट्रॉन पहले इनमें भरेंगे, इसके बाद दूसरा इलेक्ट्रॉन भरेगा, पाई टू पी बाई में जाएगा, इसके बाद दोस्तों सिग्मा टू पी जेड में जाएगा, है ना। फिर दोस्तों star pi two P X और star pi two P Y में। ठीक है दोस्तों, इसके बाद sigma star two P Z में जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों इलेक्ट्रॉन भरने के सही तरीके हैं, तो बिल्कुल चिंता ना करें, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसको अपन दोस्तों जब समझेंगे उदाहरण तभी समझ में आएगा। तो चलिए देखते हैं। पहला अपना दोस्तों आपके पास है हाइड्रोजन अणु, एक सिंपल लेकर चलता हूं दोस्तों, हाइड्रोजन अणु लेकर चल रहे हैं, इसका सूत्र होगा H2। Clear है। अब दोस्तों यदि हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होगा, तो दोस्तों दो हाइड्रोजन तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे दोस्तों, तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। कहने का मतलब दो हाइड्रोजन परमाणुओं से मिलकर बनता है। तो यहां पर हम यदि डिटेल लिखना चाहें दोस्तों तो लिख सकते हैं कि यह दो हाइड्रोजन परमाणु, कितने हाइड्रोजन दोस्तों? दो हाइड्रोजन परमाणु के one S one, one S one परमाणु कक्षकों के संयोग से बनता है, के संयोग से बनता है। क्लियर है दोस्तों? बनता है। तो इसका आणविक कक्षक का विन्यास कितना होगा दोस्तों? का विन्यास क्या होगा, बात को समझिएगा। आपके पास H2 है, तो पहले मैंने क्या कहा दोस्तों, पहले सिग्मा वन एस में जाएगा तो सिग्मा हो जाएगा दोस्तों और वन एस हो जाएगा, टू इलेक्ट्रॉन एस में भरे जाते हैं। क्लियर है? इसके बाद दोस्तों फिर किसमें भरे जाएँगे, तो इसके बाद दोस्तों सिग्मा स्टार में भरे जाएँगे, तो sigma star one S two हो गया। क्लियर है? अब दोस्तों पहले सिग्मा वन एस में जाएगा। अब दोस्तों ये के कक्षा है, आपको पता होगा पहले कक्षा को के बोलते हैं, दूसरे को एल एम एन, तो यहाँ पर के के भी लिखा रहता है बुक्स में, तो आप चिंता ना करें, ठीक है। अब इसकी हम बंध कोटि निकालना चाहते हैं दोस्तों, ये बंध क्रम, बंध क्रम निकालना है आपको, बंध क्रम, इसको दोस्तों दूसरा नाम बोलते हैं बंध कोटि, ठीक है, बंध क्रम या बंध कोटि। इसका होता है फार्मूला दोस्तों one by two N B minus N A. Clear है? तो दोस्तों ये जो स्टार होता है ना वो विपरीत बंधी कहलाता है और दोस्तों ये आबंधी कहलाता है। तो देखिए आपके पास कितना विपरीत बंधी इलेक्ट्रॉन है और कितना दोस्तों आपके पास आबंधी इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा गड़बड़ हो चुका है क्योंकि हाइड्रोजन की केवल दो इलेक्ट्रॉन होती है, इसलिए यहाँ पर, यहाँ पर नहीं होगा इलेक्ट्रॉन, जीरो होगा, यहाँ पर होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा? आप बात को समझिए ना, एक हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, तो दो हाइड्रोजन मिलाकर दो हाइड्रोजन, दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो यहाँ पर सिग्मा वन एस टू होगा, ये होगा ही नहीं क्योंकि दोस्तों केवल दो ही इलेक्ट्रॉन है ना, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा वन बाई टू। यहाँ पर दोस्तों एन बी मतलब आबंधी तो हो गया टू और विपरीत बंधी दोस्तों जीरो, कुल मिलाकर टू अपान टू बराबर वन। तो इसका दोस्तों बंध क्रम या बंध कोटि आ गया आपके पास वन। क्लियर है? बंध कोटि और बंध क्रम। अब दोस्तों इसका अपन आरेख खींच रहे हैं, ठीक है, आरेख, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आरेख मतलब एमओ आरेख। तो दोस्तों स्केल आप ले सकते हैं, स्केल से इसको मैं दोस्तों लेकर चल रहा हूं, समझिएगा। जैसे मैं इसको ऊर्जा आरेख, इसको मैंने कह दिया दोस्तों ये ऊर्जा स्तर है, ये क्या है? ऊर्जा है, ठीक है, ऊर्जा स्तर है। अब दोस्तों दो हाइड्रोजन है आपके पास, कितने हाइड्रोजन? दो हाइड्रोजन। तो एक हाइड्रोजन मैंने यहां लिखा और दूसरा हाइड्रोजन यहां लिखा, ठीक है ना। इस हाइड्रोजन का दोस्तों एक ऑर्बिटल और इस हाइड्रोजन का एक ऑर्बिटल, दोनों में कितने कितने इलेक्ट्रॉन? एक एक इलेक्ट्रॉन है। क्लियर है दोनों? दोस्तों संयोग करते हैं, दोनों क्या करते हैं? संयोग करते हैं।
ये दोनों आपस में संयोग करेंगे, ठीक है। तो इसका एक इलेक्ट्रॉन और इसका इलेक्ट्रॉन, पहले दोस्तों सिग्मा वन एस में जाएगा, ये सिग्मा वन एस है, ठीक है, इसलिए इसमें इलेक्ट्रॉन जाएगा। और ये सिग्मा दोस्तों वन एस ही है लेकिन स्टार है, विपरीत बंधी है, तो पहले दोस्तों इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो दोनों इलेक्ट्रॉन इसमें भर गए। तो ये हो गया दोस्तों ऊर्जा आरेख, है ना, किसका ऊर्जा आरेख, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल एस टू का आरेख हो गया दोस्तों, ठीक है। तो एस टू अणु का, एस टू अणु का क्या हो गया दोस्तों, आरेख हो गया। कितना इजी है दोस्तों, सिंपल है, बस आपको सीखना जरूरी है, सीखना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं दूसरे अणु के लिए। तो ये हो गया हाइड्रोजन अणु के लिए, ठीक है। बस यहां पर आपको इतना याद रखना दोस्तों, पहले सिग्मा वन एस में जाएगा, फिर सिग्मा स्टार वन एस में जाएगा, फिर दोस्तों सिग्मा टू एस में जाएगा, सिग्मा स्टार टू एस में जाएगा, फिर पाई टू पी एक्स हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद ऐसे क्रम चलता रहेगा, तो इसको आप याद कर लें, बाकी आपसे बिल्कुल आसान तरीके से हर चीज निकाल पाएंगे। किसी का भी दोस्तों मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आरेख आएगा, मतलब अणुकक्षक सिद्धांत के आधार पर आरेख आएगा, तो आप आसानी से निकाल लेंगे। तो अगला देख रहे हैं दोस्तों अपना हीलियम का, ठीक है। हीलियम दोस्तों, हीलियम है, एक हीलियम पर इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, दो, ठीक है। तो दो हीलियम हो गए, टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, चार, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर दो हीलियम है, परमाणु वन एस टू के आपस में जुड़ने से प्राप्त होता है। वन एस टू क्यों दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है, प्रत्येक हीलियम के पास दो इलेक्ट्रॉन है दोस्तों, तो दो इलेक्ट्रॉन है, इसलिए वन एस टू आपस में संयोग होने से प्राप्त होता है। अब मैं बात करूं दोस्तों हीलियम की एस टू, तो टोटल चार इलेक्ट्रॉन हो गए, क्योंकि यहाँ पर हीलियम के दो अणु हैं, दो परमाणु हैं, इसलिए चार इलेक्ट्रॉन। तो दोस्तों इसके जो आपस में कक्षक में इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो दोस्तों सिग्मा वन एस टू होगा, साथ में दोस्तों मैंने बताया था सिग्मा के बाद सिग्मा स्टार में भरा जाता है और वन एस टू हो गया। अब दोस्तों इसके पहले मैंने जब हाइड्रोजन का बताया था तो केवल सिग्मा वन एस टू था, लेकिन यहाँ sigma star one S two क्यों आया, क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन है। तो इतना तो क्लियर हो गया दोस्तों। इसको अपन अब बंध क्रम निकालना चाहें तो आप निकाल सकते हैं। बंध क्रम का फार्मूला मैंने क्या कहा दोस्तों, वन बाई टू आप कर दें और N B minus N A, clear है। कहने का मतलब दोस्तों एन बी का मतलब क्या होता है कि आबंधी इलेक्ट्रॉन कितने दोस्तों, टू है, और विपरीत बंधी भी टू है, तो two minus two zero by two equal zero. मतलब दोस्तों यहां पर जो बंद कोटि आ गया है ना, या बॉन्ड ऑर्डर जो है दोस्तों, बंध क्रम जो है यहाँ पर जीरो आ गया। अब इसका हमको दोस्तों आरेख निकालना है, मतलब मॉलिक्यूलर आरेख, आरेख निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों बस कुछ नहीं, पहले आप स्केल से क्या करें कि आप ऊर्जा आरेख बना लें, ठीक है, ऊर्जा स्तर बना लें। तो ये मैं खींच देता हूं दोस्तों, ये मेरा क्या ऊर्जा स्तर हो गया, मैं ऐसा लिख देता हूं ये ऊर्जा स्तर है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हीलियम के कितने अणु हैं, दो अणु है ना, तो मैंने हीलियम बना दिया, ठीक है, और एक हीलियम ये हो गया, दो अणु हैं, दोनों के पास दोस्तों एक एक आपके पास क्या है, कक्षक है, दोनों के पास एक एक कक्षक है, दोनों आपस में क्या करेंगे, संयोग करेंगे, दोनों आपस में क्या करेंगे, संयोग करेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों दोनों आपस में संयोग करेंगे, इस प्रकार से बनाएँगे, क्लियर है। अब दोस्तों इनके पास कितने कितने इलेक्ट्रॉन थे आपको तो पता होना चाहिए। तो दोस्तों इनके पास दो दो इलेक्ट्रॉन थे, तो दो दो दोनों में था। तो पहले दोस्तों सिग्मा वन एस में भरे जाएँगे और इसके बाद सिग्मा स्टार वन एस में भरे जाएँगे। तो यहाँ पर दोस्तों एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों के है और एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर। तो ये हो गया दोस्तों आपका एम ओ आरेख यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आरेख हो गया, क्लियर है, अणुकक्षक आरेख हो गया, है ना, ऊर्जा स्तर। तो ये हीलियम का हो गया दोस्तों, ये तो नॉर्मल है। अपन अब लिथियम का भी देख लेते हैं और जो अगला वीडियो में रहेगा दोस्तों उसमें काफी महत्वपूर्ण चर्चा करने वाले हैं, जो कि अपना फ्लोरीन करेगा, नाइट्रोजन करेगा और दोस्तों ऑक्सीजन का, तीन में से एक डेफिनेट रूप से आपकी कोर्स में आने आने वाला है, क्लियर। तो चलिए एक और चर्चा कर लेते हैं दोस्तों, आप शॉर्टकट में समझाने वाला हूं एक और मैं। जैसे मैं यदि बात करूं लिथियम, लिथियम अणु है आपके पास दोस्तों, ठीक है। तो लिथियम के पास दोस्तों टोटल इलेक्ट्रॉन की मैं बात करूं तो टोटल इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे छह। क्यों छह हो जाएँगे दोस्तों? क्योंकि टोटल एक लिथियम में तीन इलेक्ट्रॉन, तो दो लिथियम में छह इलेक्ट्रॉन, तो इसमें दोस्तों हो जाएगा sigma one S two, clear है। फिर sigma star one S two, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिग्मा टू एस टू हो जाएगा, इतना होगा दोस्तों, क्लियर है। अब इसमें ज्यादा मैं हिंदी नहीं लिख रहा हूं दोस्तों, आप लोगों को समझ लेना है, क्लियर है। अब दोस्तों मैं आपसे यहाँ पे बताना चाहता हूं कि आपसे जी मैं पूछूं कि बंध क्रम क्या होगा, बंध क्रम, बंध क्रम तो फार्मूला तो आपको पता ही होगा, one by two N B minus N A, clear है दोस्तों। आबंधी इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखिए, दो और दो चार हो जाएगा, और जो स्टार वाला दोस्तों विपरीत बंदी तो दो हो जाएगा। कैलकुलेट करिए दोस्तों कितना हो जाएगा, वन बाई टू, फोर में टू गया दोस्तों, टू हो गया, टू से टू डिवाइड वन आ गया आपका बॉन्ड ऑर्डर, है ना। ये आ गया दोस्तों आपके पास क्या, बंध क्रम या बंध कोटि। इसका हमको आरेख खींचना है दोस्तों, तो आपका ये हो गया ऊर्जा स्तर, ठीक है, ये ऊर्जा स्तर हो गया, ऊर्जा स्तर। दोस्तों अभी थोड़ा सा छोटा रहता है क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कम है। जब हम नाइट्रोजन की बात करें तो सात दूनी चौदह इलेक्ट्रॉन होगी, तो वहाँ लंबा खींचना पड़ेगा, ठीक है। पर अगले वीडियो में चर्चा करेंगे दोस्तों। आपको सारी वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट जाना पड़ेगा और प्लेलिस्ट में सारी चीजें आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको पहले तो पता होना चाहिए कि हीलियम में सॉरी लिथियम में कितने इलेक्ट्रॉन दोस्तों? तो लिथियम में टोटल इलेक्ट्रॉन होते हैं। जैसे मैंने एक लिथियम, मैंने यदि कहना चाहा तो एक लिथियम मैंने यहाँ कर दिया और एक लिथियम यहाँ कर दिया, और दोनों जब दोस्तों आपस में मिलेंगे तो लिथियम टू बना ली। क्लियर है दोस्तों? इसमें इलेक्ट्रॉन पहले वन एस में भरे जाते हैं, ठीक है। तो वन एस में दो इलेक्ट्रॉन भरे जाएँगे, तो ऐसा मैं बना सकता हूं, समझिएगा। पहले वन एस में इलेक्ट्रॉन भरे जाएँगे, ठीक है, वन एस में, इसमें भी वन एस में दो दो इलेक्ट्रॉन भर जाएँगे। इसके बाद दोस्तों आता है टू एस, तो फिर टू एस में इलेक्ट्रॉन भरेगा, किसमें भरेगा? टू एस में भरेगा, ठीक है, टू एस में भरेगा। ऐसा मैंने बना दिया, क्लियर है। अब दोस्तों समझिएगा, वन एस में एक कक्षक होगा ना, एक कक्षक, एक कक्षक, इसके पास भी एक कक्षक, क्लियर है, और इसके पास भी दोस्तों एक कक्षक, और इसके पास भी एक कक्षक। इसका बनाने का तात्पर्य नहीं दोस्तों कि आप बिल्कुल कठिन समझे, बहुत इजी है यार, कुछ भी नहीं है। अब चाहे तो इसका आप ऊर्जा आरेख ना बनाए तो भी चल जाएगा, है ना। इसका आप डायरेक्ट यहाँ पर दो दो इलेक्ट्रॉन भर दें, कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन भर दें और यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन भर दें। इनके पास तो सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। यदि बनाना चाहते हैं विधिवत तो देखिए, इसको आगे बढ़ाएँ, इसको आगे बढ़ाएँ, ठीक है, इसको भी आगे बढ़ाएँ, इसको भी आगे बढ़ाएँ। थोड़ा सा दोस्तों दोनों में ऐसा किया करें, ठीक है, ऐसा कर दें, ठीक है, दोनों में ऐसा कर देंगे। चित्र बनाने का सही तरीका बनाता हूं। ये आगे चलकर एक डब्बा बनाएँगे आप, ठीक है, और यहां पर भी एक बॉक्स बना दें, ये क्लियर हो गया। इसको भी आगे बढ़ाएँ, एक बॉक्स बनाएँ, इसको इससे जोड़ दें, इसको भी आगे बढ़ाएँ, मिलता जुलता एक बॉक्स बनाएँ और आगे जोड़ दें। कितना सिंपल है और बनाने में बहुत आसान है। लोग कहते हैं बिना स्केल के बनता नहीं है, इजी है, बहुत इजी है। अब इसमें क्या हो दोस्तों, आपको पता होना चाहिए ये नीचे वाला स्तर होता है, ये सिग्मा वन एस है और ये सिग्मा स्टार वन एस है और ये सिग्मा टू एस है और ये सिग्मा स्टार टू एस है, है ना। तो दोस्तों पहले इलेक्ट्रॉन इसमें भरेगा तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें भर गए, टोटल चार है, तो इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन, इसमें दोस्तों आपके पास एक एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन भर गए, इसमें जीरो इलेक्ट्रॉन। तो ये हो गया दोस्तों एम ओ आरेख, एम ओ आरेख मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आरेख, किसका दोस्तों? तो लिथियम का, है ना। तो मैंने इसमें तीन बता दिए, किसके किसके दोस्तों? लिथियम के, हीलियम के और हाइड्रोजन के। ये छोटे छोटे हैं, पेपर में उतना नहीं पूछे जाते, लेकिन जो अगला वीडियो रहेगा दोस्तों नाइट्रोजन का और फ्लोरीन का, वो काफी महत्वपूर्ण रहेगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आप अगले वीडियो को जरूर देखेंगे। तो फिर दोस्तों चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।